आज हम बात करेंगे haija के बारे में। haija, गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और आप सब में से बहुत सारे लोग इससे पीड़ित रहे होंगे या आगे होने वाले हैं। उसका कारण एक है गलत खान पान। देखिए, गर्मी में विशेषकर आप ध्यान रखें, पानी की मात्रा शरीर में कम ना हो, एक बात। दूसरी बात, बाहर का कभी भी कोई तला हुआ गर्मी में विशेषकर ना खाएं। मैं एक घटना से अपनी बात शुरू करता हूँ। मेरे भतीजे को, मेरे सगे भतीजे को, वो जब वो तीन वर्ष का था केवल, उसको haija हो गया। उल्टियाँ दस रुके ही नहीं। मैं रोहतक गया हुआ था, मेरे चाचा जी का फ़ोन आया कि भाई इसको हम ले करके हॉस्पिटल जा रहे हैं, गाड़ी है नहीं, आप जल्दी आओ, गाड़ी लेके जाना, ले करके इसको लेके जाना पड़ेगा। मैं घर गया, मैंने एक अपना छोटा सा नुस्खा जो आज मैं आप सबके सामने बताऊंगा वो दिया। आप आश्चर्य करोगे, उसके बाद आज तक, आज वो लगभग दस वर्ष का है, उसको आज तक वो समस्या नहीं आई है। या इससे पहले हज़ारों मरीजों पर इस चीज़ को आजमाया गया है, प्रयोगात्मक नुस्खा है, आप सब भी उसका प्रयोग करिए और हैजे जैसी भयावह बीमारी से आप बच सकते हैं। जो मैंने प्रिकॉशन के तौर पर बताया, पानी ज़्यादा पीना है, जो बचना चाहते हैं कि जिनको हो ही ना। इसके साथ साथ तला हुआ विशेषकर बाहर बिल्कुल नहीं खाना है गर्मी के मौसम में। और अब हम बात करते हैं हमारी इसमें चिकित्सा क्या है। देखिए, पुदीना आप सबके घर में मिलेगा गर्मी में, और प्याज आप सबके पास मिलेगा। पुदीना और प्याज, मान लीजिए बच्चा छोटा है तो एक चौथाई चम्मच, मान लीजिए बच्चा दो ही साल का है, एक चौथाई चम्मच पुदीने का रस, एक चौथाई चम्मच प्याज का रस और एक आधा चम्मच उसमें शहद मिला देंगे। आप बच्चे को दे देंगे, गले से नीचे गया नहीं, haija खत्म हुआ नहीं। ध्यान दीजिए, चौथाई चम्मच प्याज का रस, ये आप पाँच, दो साल से पाँच साल तक के बच्चे को दे सकते हैं। चौथाई चम्मच पुदीने का रस ताज़ा, चौथाई चम्मच प्याज का रस और उसमें आधा चम्मच शहद मिला करके बच्चे को दे देना। एक खुराक देने के बाद एक घंटे में एक बार फिर से रिपीट कर देना, तीन खुराक केवल दे देना, जीवन में उसको haija नहीं होगा। अब बात करते हैं जो बड़े हैं, वो एक चम्मच प्याज का रस, एक चम्मच पुदीने का रस निकाल करके एक चम्मच उसमें शहद मिलाएं और आप उसका सेवन कर लें, तुरंत आपके उल्टी दस्त बंद हो जाएंगे और आपको जीवन में दोबारा haija नहीं होगा। तीन बार आप ये प्रयोग करना।
इसके साथ और क्या ध्यान रखना है आपको कि दो दिन तक विशेषकर, क्योंकि आपका डाइजेशन वीक हो चुका होता है, दो दिन तक विशेषकर आपको खिचड़ी का सेवन करना है ताकि आपका पेट नॉर्मल रूटीन पर आ सके। दो दिन खिचड़ी के सेवन के बाद आप सामान्य आपका जो भोजन है उस पर आप आ सकते हैं। तो बहुत छोटी सी चीज़ है और हज़ारों नहीं लाखों लोग इससे प्रभावित हैं और आप अपने घर से, अपने किचन से इसको ठीक कर सकते हैं। तो और दोबारा फिर इसी तरह की नुस्खे, इसी तरह की वीडियोज़ को लेकर के हम मिलेंगे। मैं वैद्य विराज शास्त्री, धन्यवाद।